Hello and welcome to all the future educators and teachers. Welcome to the FTP online program DPP discussion. आज हम डिस्कस करेंगे DPP number 20 morphology of flowering plants. इससे पहले हमने जो डीपीपी देखी थी डीपीपी नंबर 19, उसमें हमने टॉपिक डिस्कस किया था रूट और रूट के मॉडिफिकेशंस के बारे में। आज वाली जो डीपीपी है डीपीपी नंबर 20, वो मेनली फोकस्ड है स्टेम और उसके मॉडिफिकेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस पर। तो बेसिकली इस वीडियो के थ्रू हम ये सीखेंगे कि कौन से बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से डिफिकल्ट हो सकते हैं और कैसे उन्हें इजी किया जा सकता है उन स्टूडेंट्स के लिए। So let's begin with question number one. Question number one, select the odd pair with respect to the stem tendrils. हमें यहाँ पर ऑड वन आउट ढूंढना है किस रेस्पेक्ट में, स्टेम tendrils के रिगार्डिंग। तो सबसे पहले अगर बात की जाए स्टेम tendrils के बारे में, तो स्टेम tendrils क्या है? स्टेम का वो पार्ट जो मॉडिफाई हो गया है और स्लेंडर पतला सा स्पाइरल स्ट्रक्चर बना रहा है। So these are modified stem, modified stem, या तो स्टेम की जो एक्सिलरी बड है वो मॉडिफाई हो गई है। सो मॉडिफाइड स्टेम, स्टेम में भी कौन सा पार्ट, जो एक्सिलरी बड है। तो these are modified stem, stem में एक्सिलरी बड, और ये मॉडिफाइड किस फॉर्म में हुई है, स्लेंडर यानी पतला spiral structure, slender spiral structure for support and climbing, support के लिए एंड क्लाइंबिंग के लिए। So mainly for climbing and support. और क्लाइंबिंग एंड सपोर्ट की ज़रूरत क्यों पड़ रही है, क्योंकि ये जो प्लांट्स हैं या इनकी जो स्टेम है वो बहुत ज़्यादा वीक है, कमज़ोर हो रही है, कमज़ोर है, इस वजह से वो यहाँ पर क्लाइंबिंग का सपोर्ट लेना चाह रही है और क्लाइंब करने के लिए वो यहाँ पर कौन से स्ट्रक्चर में मॉडिफाई हुई है, tendrils की फॉर्म में। और स्टेम tendrils का अगर हम एक डायग्राम देखें तो ये ग्रीन कलर की स्टेम, इस स्टेम से निकलने वाली ये ब्रांच, हो सकता है इस ब्रांच में ऐसे लीव्स हों या लीफलेट्स हों। तो यहाँ पर बेसिकली इस एंगल पर ये एक एंगल बन रहा है, तो इस एंगल पर जो बड होगी उसको क्या बोला जाएगा, एक्सिलरी बड। और इस एक्सिलरी बड में अब मॉडिफिकेशन हुआ और वह ऐसे पतला स्पाइरल स्ट्रक्चर बना रही है। तो ये जो पतला स्पाइरल स्ट्रक्चर नजर आ रहा है, this is the modified stem in the form of tendril. तो यहाँ पर ये जो स्टेम tendrils हैं ये किस में नजर आएंगी, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि वाटरमेलन, वाटरमेलन के अंदर ये नजर आएगी, ग्रेप वाइन्स में ये नजर आएंगी, पंपकिन्स में नजर आएंगी, पंपकिन।
and cucumbers. तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिसमें जो स्टेम है वो मॉडिफाई हो गई है in the form of tendril. इसके अलावा अगर हम बात करें पी प्लांट के बारे में, तो पी प्लांट में जो टेंड्रल मॉडिफाइड होता है वो लीफ या लीफलेट्स होती हैं। कंपाउंड लीफ में जो छोटी छोटी लीव्स हैं उनको क्या बोला जा रहा है? लीफलेट्स। तो जो एंटीरियर लीफलेट्स हैं वो मॉडिफाइड हो गई हैं in the form of tendril, तभी उसको क्या बोला है? लीफ और लीफलेट टेंड्रल। तो लीफ और लीफलेट टेंड्रल में किस तरीके से होगा, जैसे कि ये एक स्टेम, इस स्टेम से ये ब्रांच, इस ब्रांच में अगेन ये छोटी छोटी लीफलेट्स, कुछ इस तरीके से। तो जो आगे वाली लीफलेट्स हैं, स्पेसिफिकली ये जो एंटीरियर लीफलेट्स हैं, ये मॉडिफाई हो गई हैं स्पाइरल टेंड्रल स्ट्रक्चर में, कुछ इस तरीके से, या यहाँ पर भी इस तरीके से। सो ये क्या हो जाएगा? लीफलेट टेंड्रल। और ये लीफलेट टेंड्रल किसमें देखा जा रहा है? पी प्लांट में। तो या तो पूरा लीफ है वो मॉडिफाई हो गया है टेंड्रल में, या जो एंटीरियर लीफलेट्स हैं कंपाउंड लीफ की वो मॉडिफाई हो गई हैं टेंड्रल में, तो इसको क्या बोला जाएगा? लीफ टेंड्रल और लीफलेट टेंड्रल। तो अगर हम ऑड वन आउट देखें with respect to stem tendril, तो पी में तो स्टेम टेंड्रल नहीं है, ग्रेप वाइन्स में स्टेम टेंड्रल है, जैसे कि हमने यहाँ एग्जांपल देखे। क्यूकम्बर एंड पंपकिन में भी स्टेम टेंड्रल है, वाटरमेलन एंड ग्रेप वाइन में भी है, पंपकिन्स एंड ग्रेप वाइन में भी है। तो बेसिकली पी में जो टेंड्रल मॉडिफाइड है वो लीफ या लीफलेट्स के पार्ट हैं, लेकिन बाकी सारे एग्जाम्पल्स में स्टेम है जो मॉडिफाई हुई है। तो यहाँ पर जो ऑड पेयर है वो कौन सा है? Pea and grape vine. Correct answer क्या हो जाएगा? Option A.